I totally deserve this. I will take it.
छोड़ दो अभी छोड़ दो छोड़ दो। पॉइंट इसके अंदर इसे साबुन का पानी मिला है। <laughs> मत पी मत पी मत पी। अरे यार ये क्या?
मुझे पूरे Bigg Hello guys, this is your host and दोस्त उजाला, और आज हम देखने वाले हैं बिग बॉस में एल्विश गए हैं। बिग बॉस की पूरी स्टोरी ही चेंज हो गई है। इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है, इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है कि हम बता ही नहीं सकते, आप खुद देखना। और
अरे क्या भाई तुम्हारा नाम क्या है यार? क्या है ये नाम कैसे पड़ा तुम्हारा? एल्विस का तो सुना है मैंने, एल्विश क्या है ये भाई?
नहीं भाई, मेरे बड़े भाई ने रखा था मेरा नाम ये ना।
बड़े भाई ने? बड़े भाई आपसे कितने बड़े हैं?
अनफॉर्चुनेटली अभी तो एक्सपायर हो गए वो।
ओ तो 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 May his soul rest in peace.
हाँ जी। uh, मेरा नाम पहले सिद्धार्थ था, तो उन्होंने सजेस्ट करा कि एलविश नाम रख लो।
एल्विस या एलविश?
एलविश। जब मैं
मुझे पूरे बिग
एलविश।
छोटा था। हाँ जी।
बॉस में मनीषा की मतलब सारी हरकतें बहुत ही
अच्छा अच्छा, मतलब क्या हुआ एलविश का?
आ, <laughs> भाई अभी तक पता नहीं लगा इसका।
ज़्यादा क्यूट लगती है, इमोशनल लगती है, और वो है भी, मुझे सबसे अच्छी वही लगती है पूरे बिग बॉस में।
हाँ, तो आशिका,
और अभिषेक और
हेलो सर।
इनको तो मैं जानता हूँ प्रेम रतन धन पायो से।
एलविश की तो बात ही अलग है, वो तो है ही भाई अच्छे खासे, बट मनीषा लड़कियों में सबसे अच्छी मनीषा ही है, उसका नेचर एवरीथिंग, अच्छा गेम भी
ये मेरी छोटी बहन बनी थी पिक्चर में। तो यहाँ पर प्रेम नहीं है,
नहीं है।
खेलती है। बाकी सारे के सारे तो
यहाँ पर प्रेम नहीं है।
मतलब?
डबल फेस वाले हैं, कैमरे के लिए कुछ भी कर सकते हैं, बट मनीषा
प्रेम रतन धन पायो में प्रेम कौन था?
आप सर।
ओपी,
हाँ, यहाँ
हाँ जी।
ऑलवेज ओपी।
पर वो प्रेम नहीं है।
I know sir.
हाँ हाँ, पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ मैं।
जी सर।
तो इससे पहले मैं कुछ और बात करूँ, अभिषेक, स्टोर रूम में कुछ सामान रखा है, यहाँ पर प्लीज ले आइए।
बिल्कुल सर।
मिर्ची पानी,
जिया,
मिर्ची पानी।
जिया, ये किसके लिए हो सकता है ये बताइए आप मुझे।
मेरे लिए।
आपके लिए तो पी लीजिए। हाँ, मिर्ची का एक चम्मच और पानी। कारण बताओ कि आप झट से उठकर ये पीने के लिए क्यों चली गई? क्योंकि मैंने आपसे कहा इसलिए, या तो फिर आपको ऐसा एक कुछ एहसास हुआ कि आपसे कुछ गलत हो गया है।
क्यों? जी, मुझसे कुछ गलत हुआ सर।
हम्म हम्म हाँ, हमें पता है, पूरे हिंदुस्तान को पता है, सबने देखा है।
लास्ट वीक मैंने हाँ। हाँ, I totally deserve this.
तो छोड़ दो अभी, छोड़ दो, छोड़ दो।
I will take it.
पॉइंट प्रूव हो चुका है।
Okay.
देखो हमारे गाँवों के अंदर ना मिर्ची, कांदा, रोटी, ये हमारा स्टेपल डाइट है हिंदुस्तानियों का, यू नो। तो ये हम लोग इस प्रकार का खाना खाते हैं। हम्म, और साबुन, हाँ, हम लोग ज़्यादा करके ना नहाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नहाने के। क्या आपने क्या देख लिया?
I don't know. It was very stupid of me to do that. Uh,
आ, चलो ठीक है, तो इसका मतलब आपने बोल दिया stupid of me to do that, तो इसको इस टॉपिक को यहीं पे छोड़ दें।
छोरा डांस।
मैं बस आपको कुछ पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। हम्म, इसमें लिखा है सिट्रिक एसिड, क्या यार, क्या रखा है? Ammonium sodium sulphate, sodium chloride, magnesium nitrate, acids हैं ये सब। और इसमें यार यहाँ तो एक ये क्या है, कॉशन, कॉशन है ना, कॉशन है, वही पढ़ देता हूँ। फॉर एक्सटर्नल यूज ओनली, मतलब कि, अ, बाहर के यूज के लिए है। Avoid direct contact with eyes, if irritation occurs get medical attention. आपको अटेंशन तो मिल गया। एलविश,
हाँ जी।
टेस्ट कैसा था?
हाँ, थोड़ा अजीब सा था।
अजीब सा था। पहले कभी नहाते हुए साबुन नहीं गया मुंह में?
आ, नहीं भाई।
अभी तक नहीं गया है? कमाल का हुनर है आपका यार। हम्म? तो शायद इन्होंने आपको ना अंदर बाहर दोनों से परख लिया था, जांच लिया था आपको, और उनको ऐसा लगा कि आप अंदर से गंदे हो, इसलिए उन्होंने सोचा कि ये साबुन का पानी पिला के आपको अंदर से साफ कर दें। जिया जी,
जी सर।
अगर आपको एलविश के तानाशाही के अगेंस्ट रिवोल्ट करना था, पानी लाने से मना कर सकती थी। पानी लाना, पानी देना, पानी पिलाना सबसे बड़ा सवाब का काम है, पुण्य का काम है, और आपने उस पुण्य में साबुन डाल दिया।
ये बहुत ही बेवकूफ़ी वाला काम किया मैंने। I know.
चलो बेवकूफ़ी वाला काम किया तो किया, हम्म, लेकिन उसके बाद मज़े भी आप ले रही थी उस काम का, और काफ़ी समय तक आपने खूब सारे मज़े लिए हैं। तो उस वक्त आपको समझ में नहीं आया। ये जो, अम, आप शूटिंग वूटिंग काफ़ी करते हो ना, तो हमारे सेट्स के ऊपर ना बहुत सारे कुत्ते होते हैं जो कि वैन के नीचे आके सो जाते हैं छाँव के लिए। तो आप इन कुत्तों के साथ कभी खेली हो?
हाँ।
बिस्किट विस्किट खिलाए हैं इनको कभी?
हाँ।
हाँ? ओ my God, how sweet, beautiful. अरे सुनो दादा, पानी लेके आओ।
दल्ले।
उनको कभी साबुन का पानी पिलाया है आपने?
सही है, सही है,
नहीं सर, किसी को नहीं पिलाया है। ये पता नहीं क्या मेरे दिमाग में आ गया उस वक्त, तो मस्ती मस्ती में I was very stupid and dumb of me to do that. और, uh, जब मुझे रियलाइज हुआ तो आई
और फिर उस, उसके बाद आपने एलविश को आधा ग्लास पीने दिया।
सही बात है, सही बात है,
एक बार भी नहीं इसके मुंह पे जाता, अरे नहीं नहीं नहीं, नहीं मत पीना यार एलविश, इसके अंदर मैंने साबुन मिलाया है, जैसे कि मैंने अभी किया आपके साथ। वो टास्क में आपने खुद ने मना किया, मैंने यहाँ पर आपको बोल दिया मत पियो, हम्म, पीने से पहले।
बिल्कुल सही बात बोली, एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात बोली कि ये बहुत ज़्यादा उछलती है, इसे तो कुछ कहना नहीं चाहिए, बट फिर भी उछलती है। चलो आगे देखते हैं।
अब मैं बाकी घर वालों के, अ, समझदारी से, रिएक्शन से मैं हैरान हूँ। वो होता है ना कि देख रहे हो कि र-, राह पे, रास्ते पे कोई, अ, कोई गड़बड़ कर रहा है और वहाँ पर 20, 25, 50 लोग इकट्ठा हो जाते हैं और कुछ नहीं करते।
देखते रहते हैं, मुझे उन लोगों से ज़्यादा नफरत है। किस किस को पता है कि साबुन का पानी पीना सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है और जानबूझ के पिलाना हानिकारक हो सकता है। मिस्टेक से चला गया ठीक है, लेकिन जानबूझ करके पानी पिलाना इट्स नॉट करेक्ट. नहीं तो अगर ये, अगर ये हानिकारक नहीं होता तो नहाते नहाते हम साबुन खा भी जाते ना। मेरी एक आदत है, मैं कभी कॉलर खा जाता हूँ, कभी फटी हुई जीन्स के धागे मुंह में ले लेता हूँ, वो ठीक है, लेकिन ये पानी पिलाना, साबुन मिला के उसको एंजॉय करना और बाकी लोग उनका रोकना नहीं, वो बात मुझे यू नो ज़्यादा अखरी है। किसी ने इनको समझाया नहीं कि ये गलत बात है, बल्कि अविनाश तो हंस रहे थे।
सर मैं पहले हंसा, बट मैंने उसे बोला कि ये बेवकूफ़ी था, उसमें नमक का, अ, नमक पानी बना सकती थी अगर पिलाना ही है तो।
हम्म,
लेकिन जब उस वक्त उसने बताया तो हंसी आई।
चलो आपने हंसा, okay, you found it funny, लेकिन क्या आपने उनको रोका या आपने एल्विश को बोला कि ए भाई मत पी, इसके अंदर साबुन का पानी मिला है? एक ड्यूटी होता है ना, हाँ, as a human being, man to man, human to human, कि अरे यार ये मजाक कर रही थी एल्विश, इसके अंदर इसने साबुन का पानी मिलाया, <laughs> मत पी मत पी मत पी, अरे यार ये क्या है, ये यहाँ पर ख़त्म हो जाता। लेकिन आपने इसको आधा ग्लास पानी पीने दिया। आप इतने ही जिम्मेवार हो, बल्कि आप समझदार हो, चलो जिया से गलती हो गई, इसने कबूल लिया, लेकिन आप तो समझदार हो ना, आपने रोका क्यों नहीं?
मानता हूँ सर।
एंड जिया, चलो आपने सॉरी बोल दिया, हम्म, खत्म हो गया ना सब कुछ। मतलब आप ये चाहती हो कि ये जो जिन जिन ने ये शो देखा है, हम्म, जब यहाँ से निकलोगी, बाहर जाओगी, घर पे लोगों को डिनर पे बुलाओगी, लंच पे बुलाओगी, दावतें करोगी, हम्म, तो वो क्या आपके हाथ का पानी या आपके हाथ का खाना खाएंगे जिन जिन ने ये, अम, बिग बॉस OTT देखा है on Jio?
हम्म। किसी ने साबुन का पानी नहीं बना। I know, I'm.
So right.
Alright guys, hope आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, don't forget to subscribe my channel for more such videos. तो मिलते हैं नए रिएक्शन वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye and stay healthy and stay happy. Tata.